ये भी कुछ कम नहीं, सब कुछ टूटने के बाद। मैं अपने पास आई तेरा दर छूटने के बाद। नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel पर। और जो दो वाक्य मैंने बोले, ये मेरे खुद के वाक्य नहीं हैं और ना ही इसके मायने मेरे खुद के हैं। ये वाक्य हैं Sindhu Tai के, जिनके बारे में बोला जाता है कि हर अनाथ की माई Sindhu Tai. और इस वाक्य का मतलब है कि जब सब कुछ टूट जाए, सब कुछ बिखर जाए और उसके बावजूद भी कुछ बच जाए, तो समझ लीजिएगा कि वो कुछ सब कुछ है और बहुत कुछ है। और यदि आपको खुद का ज्ञान पाना है, खुद के बारे में जानना है, तो उसे तब परखिए जब दुनिया आपका साथ छोड़ दे। यदि दुनिया आपका साथ छोड़ दे, फिर भी आप खड़े हैं, फिर भी आप जिंदा हैं, तो इसका मतलब है कि प्रकृति ने कुछ सोच के ही आपको जिंदा रखा है। आज के इस चैप्टर में, इस अध्याय में हम बात करेंगे वर्धा में आज से लगभग चौहत्तर वर्ष पूर्व 1948 में जन्मी Sindhu Tai के बारे में। Sindhu Tai का जन्म एक गरीब परिवार में होता है और एक गरीब परिवार में जब एक लड़की का जन्म होता है, एक कन्या का जन्म होता है, तो पता नहीं परिवार के लोग इतने शोक में क्यों आ जाते हैं। उनका परिवार पूरी तरह से शोक में डूब जाता है और फिर उनका नाम रख दिया जाता है चिंदी। चिंदी चिंदी का मतलब कि बेकार कपड़ा या कोई बेकार वस्तु जिसका मूल्य कुछ भी नहीं है, शून्य से भी कम मूल्य की, ऋणात्मक मूल्य की वस्तु। और उनका पढ़ाई लगभग उनकी चौथी कक्षा में छोड़ दिया जाता है, लेकिन उनके पढ़ने में इंटरेस्ट ऐसा कि पढ़ाई छूटने के बाद भी जब भी वो किसी टुकड़े को देखते कागज़ के तो उन्हें पढ़ लेते। दस वर्ष की उम्र में उनकी शादी लगभग एक पैंतीस वर्ष के पुरुष के साथ कर दिया जाता है। जब शादी के बाद वो ससुराल पहुंचते हैं तो उनके पति चरवाहे का काम करते हैं और ये खुद गायों के गोबरों को चुनने का काम करती है। अभी उनकी उम्र होती है लगभग बीस वर्ष की। उनके गर्भ में एक नौ महीने का बच्चा होता है और उनकी थोड़ी सी नोक झोंक हो जाती है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कुछ अधिकारियों के साथ, जिसका कारण था कि जब उन्हें ये ज्ञान होता है कि मैं गोबर जो चुनती हूँ उसका अधिकार है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पर, मेरे पति जानवरों को चराते हैं, मैं गोबर चुनती हूँ, इस तरह हमें मजदूरी देने का कार्य फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का बनता है और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हमें कोई मजदूरी नहीं दे रही है। तो इस नोक झोंक में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हालांकि इस बात को एक्सेप्ट करती है कि इन्हें मजदूरी मिलना चाहिए और इन्हें मजदूरी देने का बात को संज्ञान में लिया जाता है और फाइनली इन्हें मजदूरी मिलती है। लेकिन इनकी इस उभरती छवि गांव के कुछ चुनिंदा लोगों को रास नहीं आती है और इन पे बेबुनियाद ऐसे अंजाम लगा दिए जाते हैं जिनका ताल्लुक इनके जीवन से नहीं रहता। इनके पति के कान में ये बात पहुंचा दी जाती है कि तुम्हारी बीवी के कोख में जो बच्चा है वो बच्चा तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा है। जब ऐसे बात अपने पत्नी के प्रति सुनते हैं इसके पति, तो नौ महीने के कोख में जो बच्चा है उस पेट को लात मारकर इन्हें बेहोश कर दिया जाता है और उन्हें घसीट कर पहुंचा दिया जाता है एक गाय के तबेले में, और गायों को खुला छोड़ दिया जाता है ताकि गायें पैरों से मारकर इन्हें मृत्यु के घाट उतार दें। लेकिन भारतवर्ष जहां गाय को पूजा जाता है मां के रूप में, मृत्यु ने खुद उस तबेले में आकर इनको जीवन दान दिया। इन्होंने उस तबेले में ही अपने बच्ची को जन्म दिया। और संघर्ष की कहानी सोचिए, कहा जाता है कि प्रसव पीड़ा हजार बिच्छुओं के डंक से भी ज़्यादा कष्टदायी होती है। ऐसे में जब इन्होंने बच्चे को जन्म दिया, ये बिल्कुल बेसुध होती हैं। गायों के रंभाने की आवाज़ से ये सुध में आते हैं तो देखते हैं कि बच्चे का जो नाल है, जो गर्भनाल होता है जिससे बच्चे अपनी पोषण को लेते हैं, माता के गर्भ जब गर्भावस्था में होते हैं तो माता की नाभि से उनकी नाभि जुड़ी होती है, उस नाल को जुड़ी हुई पाते हैं तो इन्हें समझ नहीं आता है कि इस नाल को मैं कैसे काटूं। शरीर में इतनी पीड़ा होने के बावजूद इन्हें वहां सामने दिखता है तो बस कुछ पत्थर। ये एक पत्थर पर अपने बच्चे के नाल को रखती हैं और अपने हाथों से पत्थर से वार करके नाल को काट देती हैं। इन्होंने कहा है कि मैंने कुल सोलह वार किए, मेरे हाथ कांप रहे थे। मेरे खुद की पीड़ा को मैंने अपने हाथों से अपने शरीर पे महसूस करते देखा है। जरा उस कष्ट को सोचिए कि अपने ही गर्भनाल को अपने हाथों से काटती हुई एक प्रसूति को क्या भीषण दर्द हुआ होगा। और फिर इनकी ज़िंदगी का एक नया मोड़ शुरू होता है। ये उस घर को छोड़ देती हैं, अपने बच्चे को लेती हैं, कई बार आत्महत्या करने की कोशिश करती हैं, लेकिन फिर इनके मन में ये बात आती है कि यदि प्रकृति ने मुझे बचाया है तो कुछ खास करने के लिए बचाया है। भीख मांगने लगती हैं, हर अनाथ की माँ बन जाती है। इन्होंने शमशान घाट में जाके जो मुर्दों की चिता थी उनसे रोटियां सेक कर खाई और तब जाके धीरे धीरे भिक्षाटन करते करते इन्होंने एक ट्रस्ट को बनाया जिनका नाम था सन्मति बाल निकेतन। सन्मति बाल निकेतन में आज लगभग 2000 से ज़्यादा अनाथ बच्चे रहते हैं। लगभग 250 से ज़्यादा इनके दामाद बन चुके हैं और इनकी बेटियां अनगिनत हैं। आज इनके बेटे बड़े बड़े डॉक्टर्स, इंजीनियर्स हैं और लगभग भारत के कुल चार राष्ट्रपतियों ने इन्हें राष्ट्रपति सम्मान दिया है। उम्मीद है Sindhu Tai हर अनाथ की माई को डेडिकेटेड ये video आपको पसंद आया होगा तो आप इसे ज़रूर लाइक करेंगे और चैनल को ऐसे ही रोचक घटनाओं के लिए सब्सक्राइब कर लेंगे। जय हिंद।